Hello and welcome friends, जैसा कि आप जानते हैं कि Microsoft Word में Page पर Color Apply करना बहुत ही आसान है, बहुत ही easily आप Page पर Color Apply कर सकते हैं कैसे Apply करेंगे? यह देखिए पूरा document हमारा blank है अब इस पर चाहते हैं हम कि यह Page किसी Color में हो जाए तो आप सीधा कहां चले जाएए, Page Layout टैब पर चले जाएए और यहाँ पर आपको Option मिल जाता है Page Color का और यहाँ से आप जो भी Color Apply करेंगे, वो Color पेज पर आपके Apply हो जाएगा ठीक है? और जो आप Text लिखेंगे, वो Text भी आपको दिखाई पड़ेगा तो यह कुछ इस तरीके से दिखाई पड़ेगा तो क्या ऐसा Libra Writer में भी हो सकता है? आज इसी की बात करने वाले हैं तो चलिए, Start करते हैं, Libra Writer को Open कर लेते हैं तो यह Libra Writer मैंने Open किया है यहाँ पर क्या करता हूँ? कुछ Text लेके आ जाता हूँ तो यह Same Text में यहाँ भी लेके आ गया हूँ अब हमको यहाँ पर Page में Color Apply करना है तो कोई Option फिलाल शो नहीं हो रहा है तो हमें कहा जाना है? हमें इसी Page पे रहते हुए जाना है Format Option पे क्लिक करना है जैसे ही आप Format Option पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी Options दिखाई पढ़ेंगे Like Text, Spacing, Align, List, Clone, Formatting और तमाम चीजे आपको जाना है यह Page जो लिखा हुआ यहाँ पर तो इस Page पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक नई नया Page उपन होगा और वो Page कुछ इस तरह का होगा हमें इस Page पर Color Apply करना है तो हमें सीधा कहां जाना होगा Area वाले Option पर जाना होगा और Area पर जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई पढ़ेगा Color तो यहाँ Color पर क्लिक कीजिए और कौन सा Color Apply करना चाहते वो Color चूज करके और यहाँ से Apply पर क्लिक करके तो यह Color Apply हो जाएगा इन केस आपको अगर इसमें कुछ चेंजिंग करनी है तो आप इस Format पर चले जाएए और फिर Page पर चले जाएए और फिर यहाँ पर Color चेंज करना चाहते है तो यहाँ से Apply पर क्लिक कर दिजिए Color को चूज करके तो यह Easily आप Page का Color बदल पाएंगे उमीद करता हूँ बात आपके समझ में जरूर आई होगी अगर आपको यह Video पसंद आए तो आप इसे Share करें साथ ही हमारे चैनल को Subscribe करें Thank you for watching this Video